हेलो स्टुडेंट्स आज हम लोग पिछला क्लास था ट्रिग्नोमेट्री के बारे में उसमें आज यह बढ़ते हुए आज हम लोग हाइट एंड डिस्टेंस की बात करेंगे कि विंज अप्लिकेशन आज ट्रिग्नोमेट्री कहां पर इसका प्रियोग होता है कौन लोग करते हैं तो हाइट डिस्टेंस में जिसे सब्सक्राइब बहुत बड़े बड़े पहाडों की हाइट मीनार की हाइट बिल्डिंग की हाइट जिसको हम विचकली बहुति रुप से नाप नहीं सकते हैं या प्र ट्रिग्नोमेट्री में इसकी हाइट हम लोग क्याद कर सकते हैं हुआ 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 हम शुरू करते हैं हाइट डिस्टेंस हे आई जी यह टी हाइट डिस्टेंस यह हाइट डिस्टेंस के वारे में इतिहास स्वरूप सभी किताबों में दिया गया है एक इंस्टुमेंट रोटा है थियोडो लाइट जो सिबिल इंजिनियर्स यूज करते हैं शर्वेट के लिए और इसी थियोडो लाइट की मदद से जब हमारे हाँ बिट्टिसर्स थे एटीन फिप्टी टू में इसका विष्कार करके और सबसे बड़े पहार एवरेश्ट की चोटी की हाइट की गढ़ना की थी तो यह उनका नाम था जो साइंटिस्ट से मिष्टर यूरेश्ट नाम पर इस चोटी का नाम रखा गया तो हम मैथ की बात करते हैं इसकी नहीं तो हाइट इंड डिष्टेंस सपोँच करो कोई मीना है जिसे कोई अस्तम है यह माली यह अस्तम है यह ग्राउंड लेवील है कि यह एसे मनाते हैं यह जीन ग्राउंड लेविवल अलब जहां पर हम का सकते हैं जमीन जमीन के ओपर यह कोई एस्टम्ब खड़ा हुआ है जिसकी जो जिसका टाफ है यह पॉइंट यह ले लिजे इसको ए इसका ग्राउंड पर पॉइंट है ए और इसका टाफ है बी तो इस हाईट कjem कैसे मीजर कर सकتे हैं इस मीनार लेट इट Radio मीनार ऐ वि मालो कुतू मीनार कि लेंट इट इनडी कुत मेनार लेट इट इट इस जे मीनार माना ये एक मीना है बिना नापे गुई इसकी हाइट कैसे बिना मीजर्मेंट किये हुए क्योंकि मीजर कर नहीं सकते हैं बहुत खूंची है इस पे चल नहीं सकते हैं आसानी से तो आसानी से कैसे डिसाइड किया जा सकता है कि देखते हैं कि इस सीधा तो यहां एक लाइन बनती है साइड इसको पहते हैं लाइन आप साइड ये ये बी पॉइंट को देखते हैं तो एक सीधी रेखा बन गई अब ये हाइट है हाइड ये बहुती गूप से लिया जा रहा है फिसकली तो आपको समझाने के लिए कि आदमी खड़ा है वो इसकी आँख है और इसको देख रहा ह तो उसकी हाइट आदमी के हड निकाल दीजिए यहां से इसको मिला दीजिए माली जिए मिनार के हैट से जो है अंग और यहां से देख रहा है फिर यह ट्रेंगिल आपका बन गया है जो ट्रेंगिल बना CDB ट्रैंगिल के नोटेशन निसे लिए ब्रेंगिल का छोटा ट्रैंगिल ट्रैंगिल CDB एक सम्कोण है राइड टैंगिल सम्कोण यह तिरभुज है सम्कोण तिरभुज है यह देखता है along the line इसको, तो ये इसका हाइपोटेनेश हो गया, ये बेश हो बेश हो गया, अब ये जमीन पे है बेश, तो आप इसको नाख लेगे AF Jadi telef के बारबर बजाएगे, इसकी हाइट पता है आपको इसकी पता हर, जो इसकी पता है आद्मी कितनी दूरी पर मिनार से खड़ा हुआ है यह लाइन निकल लेड़ यह एंगिल पता हो जाएगा कि वर्जेंटल से इसकी कि लाइन आप साइट जो है किता एंगिल बनाती है मानुद थीटा है तो यह फार्मूला है आपको यह ए बी निकालना है तो पता ही है अब डी बी इस ट्रेंगिल से ट्रेंगिल सी डी बी से डी बी निकल जाएगा तो यह तैन थीटा जिसमें यह भी आजाए यह मालूम है तो यह आजाए तो यह लिखेंगे ट्रेंग्रमेट्री का फोनोला तैन थीटा इक उकल टू बी डी इवाइड़ेड़ बाई सी डी तो पता चल जाएगा तेड्रमेटिकल टेबिल से थीटा का मान पता चल जाएगा निकल जाएगा एक एक जयाव्पल लेज़े जिसे सिम्पल जिस थीटा का आपको पता है कित्ता होता है मौन लो यह साथ डिग्री है लेट इट विल माना यह साथ डिग्री आता है उदाहरण के लिए तो 1060 BD बटे CD, BD divided by CD, और मान लो कि यह 50 मीटर पे खड़ा है, माना यह 50 मीटर है, CD की लंबाई, मिनार से आसमी जो है, 50 मीटर की दूरी पे खड़ा है, तो 50 मीटर की दूरी पे खड़ा है, तो यह CD बजाएगा 50, BD by CD, और इसकी वायू बजाएगी, रोट 3, तो BD बजाएगा, इस से सिंप्ली, BD इकल टू, रोट 3 टाइम्स, और CD, CD की दूरी पे खड़ा है, उसका रोट 3 टाइम्स जो है, यहां से यह हाइट होगी, और उसमें इस आदमी के हाइट जोड़ देजे, तो मिनार के हाइट निकल जाएगी, तो बजी सिंप्ल, अगर यह 50 है तो, रोट 3 टो 50, मेंटर, रोट 3 के वायू रख दीजाएगे, अप्रॉक्सिमेट वोलो 1.7 इंटो 50, 85 मेंटर, तो BD आपकी मेनार की हाइट, BD और जो, उसकी एस आउर जोड़ दीजे, जितना एक डेल मीटर का अदमी होता हो, तो माल लो, तो BD बराबर, अए, AB, मेनार की हाइट, AB, मेनार की हाइट, यह बराबर हो जाएगी, डेल मीटर और जोड़ दीजे, 86.5 मेंटर, यह इसका प्रयोग है इसी प्रकार से अगर कोई उपर बैठा है मालोग बहुत उंची बिल्डिंग के मल्टी स्टोरी पर बैठा है उल्टा इसका हो सकता है यहां आदमी यहां से देख रहा है कोई आदमी यहां बैठा है बस सिंप्ल सा इसको चेंड कर दीजिए हां तो एक और बता दें इसको इसको ट्रोमिनोलोजी इस एंगिल को जो नीचे से ऊपर देखता है तो बर्जेंटल के साथ यह एंगिल बनता है इसको एलिवेशन को देखता है तो इसको कहेंगे थीटा को कहेंगे इंगिल आफ एलिवेशन इंगिल आफ एलिवेशन हिंदी में उन्नायन कोण उन्नायन कि यह हो गए अब इसको मिटा देते हैं तो नमेरिकल प्राउब्लम है अब जने के लिए कैसे ट्रग्रामेटरी का परियोग होता है एक मिनार परवक कि चोटियों की हाईट गयाद करने में किसी बी उची वैस्तों की हाईट गयाद करने में अब देखिए इसको एंगिला विवेशन कहते हैं थ्लीटा को अब इसी में कर कोई आदमी यहां है मालोग बिल्डिंग की छत में बहुत बड़ी बिल्डिंग है है यहां कोई चीज़ रखी हुई है यह ले लो है यह आपकी जमीन है जमीन है यह समझ लो कि यह आपकी जो है यह नदी का किनारा है दोनों कि डिश्टेंस भी गयाद करें वह तो हाइड की मात किये यह रीवर है एवी क्या है रीवर की चौड़ाई रीवर इत्ती चौड़ी नदी है रीवर विट डबलो एडी टी है या फांट फांट भी कह सकते हैं अब यहां इस के आख है यहां सी देखताए यह यह तरहन से यह कि नारे पर कोई बिंदु है कोई छोड़ेका भास फूसक्त लगा औश देखर गए यहां से इसकी कि कि आइस साइ़ आप साइप हैं जिसा परेट क्यां पर पॉइंट है उपल को घंप कि न चैने को ऐख रहा हैा तो लाइन आप साइट को इसमें ये एульवरेजेंटल यहां भी ऑरिजेंटल से इंगडेंगे यह यह एंगे मोसितक इंगे यह इंगे नामीट सो इसको देप्रेशा नयुकर हसके अन्यजी बीपरेशन एंगे 기본 कि अ एप टीपेशन डीप्रेश में न्युकैनी के और एंगडा I और आउनयन कोड आउनत से बना उननती आउनती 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 वाहने नीचे जाना गिरना उननती अने विकाश उपर उपना तो इसे आउनत से बना आउनयन आउनयन कोड उननयन आउनयन इंगिल उब डिप्रेशन थी थीटा बराबर इंगिल उब डिप्रेशन अगरेजी में आना एनको तो सेम तिंग यह है कोई नदी है और यह बिल्डिंग की अब यहां पर बिल्डिंग की यह एच जो है है पता है सपोर्च करो यह कि बीश मीटर है बिल्डिंग के अब कि अब आप महले की बिल्डिंग है बीश मीटर और यहां से यह नदी की चवड़ाई है एबी गयात करना है तो यह इंगिल थीटा है तो एंगिल भी थीटा हो जाएगा क्यों एक तो यह और यह पाइरवल ने ग्राउंड है यह जो लाइन इक्सेंटर तो यह ग्राउंड है कि यह नदी है नदी का लेविल है रीवर लेविल सपोज प्छ बाइब रही है तो यह ग्राउंड लेविल तक है थानी ये एंगिल ये लाइन, ये और ये ग्राउट अल Rubd येंग। थिटर थिटर जते जिते हुए। मुझा है। then this is theta, both way